अज़िस सूर्इट बारे बात करने जा रहे है वो एक स्टीट लेवल सूरे है पर उसकी पावर स्टीट लेवल नहीं है तो ये स्टीट लेवल सूरे हो है हमारा friendly neighborhood spider man जिसकी powers के बारे में आज हम बात करेंगे वैसे तो Spider-Man हमें अपनी आर्ट सोलो मूवी और एक Civil War और दो Avengers मूवी में दिख चुका है पर कई फैंस का मानना है कि हमें Spider-Man की Comic Book Powers मूवी इसमें प्रॉपरली नहीं दिखी पर Spider-Man 2 में Spider-Man का ट्रेन को रोकने की कोशिश करना Amazing Spider-Man में एक बस को होल्ड कर लेना और Civil War में बकी के पंच को रोकना ये सब बताता है कि Spider-Man हमारी सोच से भी ज़्यादा पाउरफुल है अगर कैब भी बकी के पंच को रोक पाते तो Captain America Winter Soldier बहुत जल्दी खतम हो जाती तो guys मैं हूँ अमन से ना और आज हम बात करने जा रहे हैं कि Spider-Man कितना पाउरफुल है तो बिना मेरी टोवी पर ध्यान दिये चलिए शिरू करते हैं तो सही बात कही जाए तो कई फैंस Spider-Man के पाउर लेवल को उस नजर ये से नहीं देखते जैसे वो Avengers, Fantastic Four या X-Men के पाउर लेवल को देखते हैं और इसका सिंपल सा रीजन ये है कि Spider-Man इन सूपर हीरो ग्रूप के लेवल की फाइट नहीं लेता जैसा कि हमने Spider-Man Homecoming में देखा कि Spider-Man एक friendly neighborhood hero ही रहना चाता है जो कि अपने आस पास के street level crime को solve करके अपने neighborhood में शांती बनाए रख सके पर इसका ये मतलब नहीं कि Spider-Man powerful नहीं है Spider-Man का strength इतना है कि वो अगर जोड लगाए तो 20 से 30 10 उठाने की capability रखता है Spider-Man की strength के करी example है हमारे पस जिन में से एक example हमें देखा Amazing Spider-Man movie series में जहां Spider-Man एक van को अराम से hold करके था अब यहां Spider-Man को बहुत जादा कोशिश नहीं करनी पड़ी थी नहीं इसके बाद वो बेहोश हुआ था इसके बाद अगला example है Captain America Civil War में बकी के punch को रोकने का I mean इस same punch को रोकने के लिए Cap को अपनी shield का यूज़ करना पड़ा था इसके बाद हमें Spider-Man की strength देखी जब उसने Giant Man को बान के गिरा दिया Homecoming में एक ship को अलग होने से रोकने की कोशिश करी और उसी film में एक भारी elevator को hold करके रखा तो यह सब वो सारे example है जहां Spider-Man ने कोई भारी काम अराम से कर लिया और वो आगे बढ़ गया पर अब बात करते हैं Spider-Man के strength के prime examples की तो Spider-Man के strength का पहला prime example हमें देखने को मिला जब Spider-Man 2 में Spider-Man ने uncontrolled train को अपनी फूरी ताकत से रोका एक train का वजन बहुत होता है तो बेशक यहां Spider-Man train को उठा नहीं रहा पर एक चलती train को रोकने के लिए बहुत ताकत चाहिए जिसका calculation अगर आप देखना चाहें तो वो YouTube पर available है इसके कई सालों बाद हमने Spider-Man Homecoming में Spider-Man को देखा खुद को बहुत भारी मलवे से निकलते हुए और इन सब के भी उपर Spider-Man एक full speed चलती हुई train से टकराने के बाद भी जिन्दा बचा रहा एक normal human के लिए literally impossible होगा पर एक street level superhero का ऐसे accident के बाद बचना ये बताता है कि Spider-Man street level superhero अपनी मर्जी से है क्योंकि उसका power level बहुत उपर है और ऐसा नहीं है कि ये सारी चीज़े सिर्फ movies में ही हुई है comics में भी Spider-Man point blank explosion से बच चुका है steel beam को मोड चुका है Dr. Octopus के हाथों को तोड चुका है steel beam के साथ और comics में भी Spider-Man एक elevator उठा चुका है इन सब के उपर अगर speed की बात करे तो ये कहना बिल्कुल सही होगा कि Spider-Man उन लोगों से fast है जो उससे strong है और उन लोगों से जाधा strong है जो कि उससे fast है प्लस Spider-Man intelligent है अगर मैं उसके science major, hacking skill और Parker Industries के invention को mention ना भी करूँ तब भी Spider-Man का सबसे बड़ा invention Marvel Comics के बहुत तगड़े तो नहीं पर अच्छे खासे inventions पर सबसे आगे है Spider-Man यानि की Peter Parker ने invent किया है Web Fluids इस वीडियो में mention के हुए आदे से जाधा strength feats Spider-Man इनी Web Fluids की मरत से अचीव कर पाया है ये fluids बहुत strong है जिनके बिना Spider-Man अधूरा है पर वो सिरफ Web Fluids ही नहीं है जो कि Spider-Man को Spider-Man बनाते है Spider-Man का सबसे बड़ा हतियार या कहें उसकी सबसे important power है उसका spider sense जो कि सिरफ एक simple मकड़ी घंटी ही नहीं है बलकि ये power Spider-Man को अपने आसपास हो रहे events के माइक्रो सेकंड में हो रहे reaction का general idea देती है और इसलिए Spider-Man खुद को बुलिट से बचा पाता है तो यहां मैं यह नहीं कह रहा है कि Spider-Man बहुत powerful है मैं बस यहां यह कह रहा हूँ कि Spider-Man हमारी सोच से बिजार powerful है तो गाईस यह थी वीडियो Spider-Man की powers के बारे में सही बात कही जाए तो Spider-Man के इतने powerful होते हुए भी street level पर लोग को बचाना ही उसे Marlul Comics का सबसे popular character बनाता है पर फिर भी अगर मुझे से कोई इटल मिस हो गई हो या आपके उसके नए फैक्ट है स्वीडियो से लिटेर तो प्लीज हो है कमें बताएं साथी साथ आप हमायर साथ अपना favorite Spider-Man moment जरूर शेयर करें उपर से latest super news और आजम स्प्रूव फैक्ट्स के लिए मैं Facebook, Twitter और Instagram पर फॉलो करना ना भूलें वैसे तो हम हर जगा हैं पर फिलाल घर में है तो गाईस अगर आप Spider-Man को comics में देखना चाते हैं तो मैं आपको हमारी Secret Invasion comic series रेकमेंड करूँगा उसमें Thor के entry भी जबरदस्त है साथी साथ अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को like और share ज़रूर करें वैसे कई सारे super content के लिए हमायर चानल को subscribe करना ना भूलें थैंक्यू गाइस तेसे तमान सेना और यू आर शूपर सूपर पीस